मनोज तिवारी टॉक शो में आपका स्वागत है। आज मेरे साथ समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आसिफ जाफरी जी हैं। आसिफ जाफरी चायल से पूर्व विधायक भी रहे हैं और आसिफ जाफरी सपा महासचिव इंजीत सरोज के बहुत करीबी रहे हैं। आज हम आसिफ जाफरी से बहुत ढेर सारी बात राजनीति पर करेंगे जो लोकल और प्रदेश स्तर की। आसिफ साहब, आपका मेरे टॉक शो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद धन्यवाद।
सबसे पहले हम राजनीति पर ही बात करते हैं। आपसे तो बात करने के लिए बहुत ढेर सारे मेरे पास मुद्दे हैं।
जी।
2017 में बहुजन समाज पार्टी ने अपने सिटिंग विधायक दयाराम पासी का टिकट काट के आपको टिकट दिया। 2017 में आप चुनाव हारे, चलिए कोई बात नहीं, पार्टी ने टिकट दिया। 2017 के बाद, चुनाव के बाद ही आपने पार्टी क्यों बदल दिया, क्या वजह रही?
सबसे पहले तो आपको ये स्पष्ट करूँ
हम्म।
कि माननीय दयाराम जी का टिकट इसलिए बदला गया कि वो सीट आरक्षित से सामान्य हो गई थी।
हम्म। हम्म हम्म
सामान्य वर्ग में बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती जी ने हमें टिकट दिया और मैं वहाँ से विधायक हुआ।
हम्म हम्म।
रहा सवाल 2017 में जब हम सब लोग बड़ी तादाद में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हारे, उसके बाद कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी
हम्म। हम्म।
जिससे हम सबको महसूस हुआ कि शायद बहुजन समाज पार्टी, बहुजन समाज पार्टी अपने मूल सिद्धांतों से भटक गई।
हम्म। हम्म।
मानवर कांशीराम जी के सपने थे, बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के जो सिद्धांत थे, उनसे हटकर ये पार्टी अपने रास्ते भटक कर चलने लगी।
हम्म।
तो हम लोग के पास ऐसी मजबूरी थी कि सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ने के लिए समाज के गरीब, वांछित, दबे कुचले तबके की लड़ाई संघर्ष करने के लिए हमें उस दल को छोड़कर किसी ऐसे दल में ही जाना था जहां इस लड़ाई को हम आगे लड़ सकें।
हम्म। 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 नहीं सर, एक चीज़ और कहा जाता है, कहा जाता है कि अगर आसिफ जाफरी उस समय साथ ना छोड़े होते इंजीत सरोज के साथ, तो शायद इंजीत सरोज भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस में होते।
जहां तक हम माननीय इंजीत सरोज जी के बारे में जानते हैं, पैंतीस साल का राजनीतिक जीवन है उनका, और उस पैंतीस साल में माननीय सरोज जी ने समाज के दबे कुचले पिछड़े वंचितों और दलितों और पिछड़ों का के लिए संघर्ष किया।
हम्म। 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 हम्म।
वो किसी भी ऐसे दल में नहीं जा सकते थे जहां से इनका, इन वर्गों का हित आहित होता।
हम्म।
ये लोग कहते हैं कि शायद अगर हम न गए होते तो किसी और दल में जाते, इस तरह की अफवाहें थी।
हम्म। ये कहा जाता है लोक संपर्क में भी। हम्म।
सच्चाई ये है कि माननीय मंत्री जी, माननीय सरोज साहब जिस दिन से पार्टी से निकाले गए उसके बाद से यही कहते रहे कि अब हमें फिर संघर्ष करना है और एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जो इन पिछड़ों, दलितों, वंचित वर्गों के लिए लड़े, उनके अधिकार की लड़ाई लड़े।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए हमारे पास ऑप्शन जो है समाजवादी पार्टी नंबर वन पर उभर कर आई।
हम्म।
और मैं धन्यवाद दूंगा माननीय समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी को कि उन्होंने हम सबको अपने पार्टी में लिया और हमारे नेता माननीय इंजीत सरोज साहब को बहुत बड़ा सम्मान दिया, राष्ट्रीय महासचिव बनाया।
हम्म। हम्म। महासचिव बना। अच्छा, एक चीज़ बताइए सर, अच्छा किया आपने बताया कि अखिलेश यादव जी ने सम्मान दिया।
हाँ
अखिलेश यादव जी ने, इंजीत सरोज ने, इंजीत सरोज ने समाजवादी पार्टी में इलाहाबाद मंडल का पूरे लगभग प्रदेश से बहुत लोगों को शामिल करवाया। मैं इलाहाबाद की बात करूं तो दूधनाथ पटेल, मनोज पांडे, हाजी मासूम खान, आप रहे, गीता पासी रही, सभी लोग जो उनके साथ गए और सभी लोग कहीं न कहीं से या तो विधानसभा चुनाव लड़ चुके थे या लड़ना चाहते हैं।
जी।
तो आपको क्या लगता है कि 2022 में इंजीत सरोज जी सबको संतुष्ट कर पाएंगे? उन लोगों को लगेगा कि हाँ इनके साथ हमने पार्टी छोड़ा और हमारा हित रहा।
देखिए, सबसे सबसे बड़ी बात यह है कि विधायक बन जाना, पार्टी से टिकट लेकर चुनाव लड़ना, विधायक बन जाना, ये सबका मिशन होता है, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन रहा सवाल हम लोगों का, हम लोग जो पार्टी छोड़कर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, राष्ट्रीय महासचिव जी के साथ गए समाजवादी पार्टी में, तो हम लोग की कोई ये शर्त नहीं है कि हम फिर से चुनाव लड़ेंगे।
हम्म, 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 ये मतलब प्रॉमिस नहीं किया।
जो भी जो भी, ये कोई वादा नहीं, ये सब बातें मीडिया की हैं, ये सब बातें हमारे बड़े भाइयों की उपज है।
हम्म, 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 हम्म,
रहा सवाल 2022 में इक्कीस में जब चुनाव होगा तो जिनको पार्टी समझेगी
हम्म, हम्म, हम्म,
कि ये चुनाव लड़ने लायक हैं, और जहाँ तक हमें जानकारी है कि पार्टी स्वच्छ छवि के लोगों को चुनाव लड़ाने जा रही है, क्योंकि 2021-22 में हमारी सरकार बननी है, स्वच्छ छवि के लोगों को चुनाव लड़ने जा रही है, और उसमें जो लोग भी उस फ्रेम में आएंगे,
हम्म, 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 हम्म,
इनका जातीय समीकरण फिट बैठेगा, जो विकास की बात करते हैं, जो इन फांसीवादियों से संघर्ष करने के लिए तैयार है, उन लोगों को टिकट मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
वो चुनाव जीतेंगे, सरकार बनाएंगे।
हम्म,
और बाकी लोग जो एडजस्ट नहीं हुए, जिनको टिकट नहीं मिला, टिकट चाह होने के बाद उनको दर्जा प्राप्त मंत्री कोई वादा नहीं है, उनको भी पार्टी में बराबर सम्मान मिलेगा।
हम्म, उनको दर्जा प्राप्त मंत्री बनाएंगे, हम्म, हम्म, अच्छा।
अगर कार्यकर्ता कोई छोटा छोटा है हमारा, अगर सरकार में हम आते हैं,
हम्म, हम्म। अच्छा नेताजी, आपको ये नहीं लगता है कि इलाहाबाद में समाजवादी पार्टी में दो बहुत बड़ा गुट हो गया है, एक महासचिव इंजीत सरोज जी का, एक पूर्व महासचिव रेवती रमन जी का। यमुना पार में देखा जाता है कि बिना उनके जो है कोई समाजवादी पार्टी नेता कोई कदम नहीं उठाता है, और इधर जो है सरोज जी, ये जो गुटबाजी जो है प्रत्याशी चयन में बाधा उत्पन्न करेगी क्या?
जहां तक आपकी बात है मैं जवाब दे रहा हूं।
जी।
पहली बात तो ये है कि इसको आप गुट के तौर पर मत समझें।
हम्म,
माननीय पूर्व महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव माननीय सांसद जी ज्योति रमन सिंह साहब समाजवादी पार्टी के बहुत बड़े और पार्टी बनने के दिन से नेता है, उनका संस्थापक सदस्य है, उनका अपना स्थान है।
हम्म, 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 संस्थापक
राष्ट्रीय महासचिव माननीय जी सरोज साहब जी का अपना अलग स्थान है। रहा सवाल दोनों का एरिया एरिया ऑफ़ इफ़ेक्ट जिसको आप बोलें राजनीति में, वो अलग अलग लेकिन दोनों एक दोनों एक दूसरे के पूरक हैं।
हम्म वो अलग है। यानी इनका गंगा यमुना पार और इनका कौशाम्बी। हम्म
गंगा पार में भी राष्ट्रीय महासचिव माननीय सरोज जी की ज़रूरत है और जमुना पार में गंगा जमुना पार में ज़रूरत है और गंगा पार में रेवती रमन सिंह की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म और गंगा पार में उनकी दोनों की हाँ।
तो दोनों एक दूसरे के लिए पूरक है, क्योंकि वो उनका संसदीय क्षेत्र रहा और वहीं से उनके बेटे विधायक हैं, इसलिए उनको दखल अंदाजी उनकी जमुना पार में आपको ज़्यादा दिख रही है।
हम्म।
सच ये है कि दोनों की बराबर की दखल अंदाजी है और दोनों एक दूसरे का सम्मान रखते हुए पार्टी के हित में काम करते हैं।
अच्छा नेताजी हम्म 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 हम्म
कोई ऐसा गुटबाजी हमारे यहाँ नहीं है और हमारे यहाँ सिर्फ़ एक नेता है राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी, हम सब उनके अनुयायी हैं।
हम्म। चलिए अब अब मैं आपकी राजनीति पे बात करता हूँ। आसिफ जाफरी जी चुनाव कहाँ से लड़ेंगे? चायल विधानसभा से ही लड़ेंगे।
देखिए, मैंने अभी आपको इससे पहले बताया कि हम लोगों ने समाजवादी पार्टी ज्वाइन की, कोई शर्त पे नहीं, कोई कंडीशन पे नहीं।
हम्म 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 हम्म
अगर समाजवादी पार्टी को लगता है कि आसिफ जाफरी को चुनाव लड़ाना चाहिए, वो जीतने लायक हैं, तो बिल्कुल हम लड़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म
चायल की बात जो आपने कही, चायल हमारी जन्मभूमि है, चायल हमारी कर्म जन्मभूमि है और साथ में कर्मभूमि।
हम्म। जन्मभूमि हाँ हम्म, बिल्कुल।
<clears throat> मैं वहाँ विधायक भी रहा, विधायक रहने से पहले भी चायल में जन्मभूमि होने की वजह से मेरा अपना गांव, आवाई गांव जहाँ के हम रहने वाले हैं, वो भी चायल में है, तो उनसे हमारा अलग लगाव है।
आप वहाँ से विधायक भी रहे हैं हाँ। हम्म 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 नहीं मेरे सूत्रों ने तो ये बताया कि आसिफ जाफरी जो है वो फूलपुर से भी चुनाव लड़ सकते हैं जबकि फूलपुर से पहले से दावेदार मंसूर आलम है तो नागेंद्र जी।
देखिए, मैंने अब फिर मैं आपसे कह रहा हूँ कि हर विधानसभा में दावेदार होते हैं, हर विधानसभा के अपने अलग समीकरण होते हैं, लेकिन पार्टी उन्हीं को टिकट देने जा रही है इस बार।
हम्म हम्म हम्म
जो गलतियां 2017 के चुनाव में हुई वो अब रिपीट नहीं होने जा रही।
हम्म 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 हम्म
फूलपुर, प्रतापपुर, इलाहाबाद, मेजा, पश्चिमी, दक्षिणी, ये सब कहने की बात है।
हम्म
पार्टी जहाँ से बेहतर समझेगी।
हम्म।
पार्टी के पास पूरा तंत्र है, पार्टी के पास अपनी खुफिया रिपोर्ट है, पार्टी के पास अपनी जानकारियाँ हैं और पार्टी हमारी हर सीट पर दावेदारों की सूची में भी जांच करा रही कौन बढ़िया लड़ सकता है। अगर पार्टी को लगता है कि हम फूलपुर से लड़ने लायक हैं तो वहाँ लड़ा सकते हैं, उनको लगता है पश्चिमी से लड़ने लायक हैं वहाँ लड़ा सकते हैं, उनको लगता है चायल ही ठीक होगा, उन उनको उनको चायल ही ठीक लगेगा, चायल से लड़ा सकते हैं।
चलिए। हम्म हम्म हम्म। मतलब आसिफ जाफरी के पास विकल्प है।
उनको ये लगेगा कि लड़ने लायक ही नहीं है तो नहीं लड़ाएंगे।
नहीं वर्तमान नहीं नहीं प्रत्याशी का भी तो कुछ पसंद होता होगा कहाँ से।
प्रत्याशी की पसंद इसलिए नहीं रखनी चाहिए कि बेसिकली देखिए, राजनीति करना हमारा काम है, जनता के बीच में बने रहना हमारा काम है, जनता के मुद्दों को उठाना हमारा काम है, लेकिन हम वो काम को कितने अच्छे से कर पा रहे हैं ये पार्टी जानती है, पार्टी के बड़े नेता जानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और ऐसी हालत में अपनी शर्त डालना, शर्त लगाना, पार्टी को बांधना कि नहीं साहब मैं यहीं से लड़ूंगा, ये कहीं ना कहीं अपना वर्चस्व दिखाने की बात है, जिस पे हम भरोसा एतबार नहीं करते।
हम्म। ठीक। आप एक चीज़ बताइए 2012 में आपकी पार्टी को बहुमत मिला 2017 तक आपकी सरकार रही, पूर्ण बहुमत की सरकार होने के बावजूद समाजवादी पार्टी को गठबंधन करना पड़ा और वो सफलता नहीं मिली। फिर 2019 लोकसभा में उसको बहुत बड़ा गठबंधन बहुजन समाज पार्टी से करना पड़ा, तब भी उसको सफलता नहीं मिली। 2022 में समाजवादी पार्टी अकेले चुनाव लड़के कैसे कॉन्फिडेंस में है कि Samajwadi party will confirm the majority?
अब जहां 2017 की आपने बात की,
हम्म।
समाजवादी पार्टी की सरकार ने 2012-17 तक इस प्रदेश में अभूतपूर्व विकास कार्य किए, ऐतिहासिक विकास कार्य करी, चाहे वो आगरा एक्सप्रेसवे की बात हो, चाहे समाजवादी पेंशन योजना हो, चाहे समाजवादी लोहिया आवास हो, तमाम अनेकों अनेक काम किए इस प्रदेश की जनता की भलाई के लिए, तमाम काम किए।
हाँ बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
2017 में चुनाव से जस्ट पहले कुछ ऐसी परिस्थितियां पैदा हुई जो आप सबकी जानकारी में है कि समाजवादी पार्टी में लगभग दो फाड़ तो नहीं बोलेंगे, लेकिन पारिवारिक विवाद, पारिवारिक विवाद ना कह लें, पार्टी के हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का विवाद हुआ, जिससे पार्टी पे असर आया।
हम्म। हाँ, लेकिन पारिवारिक विवाद हुआ, उसका असर पड़ा। हम्म।
कार्यकर्ता हैं असमंजस, कार्यकर्ता असमंजस की स्थिति में आया।
दो दो हजार उन्नीस तक बना रहा वो।
असमंजस की स्थिति में कार्यकर्ता 2017 से पहले शुरू हो गया और 2019 तक कायम रहा।
हम्म। हम्म।
2019 जहां तक हम समझते हैं, मेरी अपनी सोच है, चूँकि चुनाव हमने लड़ा और लड़ाया और हम लोगों ने देखा कि समाजवादी पार्टी का वोट
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
बहुजन समाज पार्टी में पूरी निष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ गया।
हम्म।
लेकिन ये शिकायत है हमारी, लेकिन अनेकों अनेक सीट पे हमने देखा कि बहुजन समाज पार्टी का जो मूल वोटर था वो कहीं ना कहीं भटका रहा और वो और वो हमारे खिलाफ भाजपा में वोट किया।
हम्म। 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 वो नहीं गया, लेकिन हाँ सर, बहुजन समाज पार्टी अध्यक्ष तो यही कहती हैं कि सपा ने वोट हमको नहीं दिया,
देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी शालीन हैं, सुनिए, हमारे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी शालीन हैं, शब्द सब हैं, बड़े छोटे का लिहाज करने के आदी हैं, ठीक है।
लेकिन सपा ने तो कभी बोला ही नहीं। हम्म हम्म
उन्होंने कभी भी अपने चाचा या किसी के खिलाफ कोई शब्द नहीं बोले।
हम्म हम्म
बहन मायावती जी को भी उन्होंने बुआ जी कहा, उसका वो पूरा सम्मान रखते हैं।
हम्म हम्म
रहा सवाल ये, हम भी आदरणीय बहन मायावती जी के ऋणी हैं, उनका हम एहसानमंद हैं।
हम्म
लेकिन जो सच है, मैं बहन जी पर आरोप नहीं दे रहा, लेकिन उनके वोटरों में और जो मैं महसूस कर रहा हूँ ये है कि चूंकि लगातार पिछले 25 साल से समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी कार्यकर्ताओं में आपसी गांव लेवल पर, कस्बे लेवल पर आपसी विरोध था, जो इतनी जल्दी गठबंधन का रूप बन ले नहीं पाया।
हम्म हम्म। पट नहीं पाया। हाँ, लेकिन अगर विधानसभा में रहता तो शायद वो समाप्त हो चुका होता।
शायद उसका फायदा 19 में मिलता और हम 22 में मिलता, और शायद हम उसका फायदा 22 में मिलता, और शायद हम,
हाँ, बाईस में तो गठबंधन तोड़ के क्या आपको लगता है बहुजन समाज पार्टी ने गलत किया?
देखिए ऐसा है कि आने वाला समय बताएगा।
हम्म
बहुजन समाज, बहुजन समाज पार्टी ने गठबंधन तोड़कर जो नुकसान या फायदा किया तो आने वाला समय बताएगा।
हम्म हम्म
लेकिन मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि बहुजन समाज पार्टी शायद कहीं ना कहीं अपने
हम्म
अपने अंदर झांक के देख नहीं पा रही।
हम्म।
कहीं ना कहीं हमारी बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है कहीं ना कहीं भ्रमित है।
हम्म, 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 हम्म,
उनके अगल बगल ऐसे लोग आ गए हैं जो लगातार पिछले सात वर्ष से पार्टी का नुकसान कर रहे हैं, ठीक है, और उनको गलत आंकड़े और गलत डेटा पहुंचा रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी ये नहीं समझ पा रही है कि उनके जो मूल वोटर थे वो तो अभी बचे हैं नब्बे परसेंट, लेकिन अन्य ओबीसी के वोटर कहीं ना कहीं किसी अंदल में जा चुके हैं।
हम्म, हम्म,
जो मानवर काशीराम जी की पूंजी थी वो कहीं ना कहीं छितरा गई है।
चलिए नेताजी, आप तो एक CA भी रहे हैं।
हैं।
हाँ हैं, सॉरी CA हैं, वही मेरा मतलब। CA के रूप में, एक अकाउंटेंट के रूप में आप भारत की अर्थव्यवस्था की बैलेंस शीट को कैसे देखते हैं?
देखिए, ऐसा है मनोज जी,
हम्म।
भारत की अर्थव्यवस्था विगत दो सालों से लगातार गिरावट पे थी।
हम्म।
हम दिसंबर की बात करेंगे 2019 की, जब हमारी जीडीपी तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट आई, जिसको कुछ विशेषज्ञों ने कहा कि ढाई है, इसको तीन बता रहे हैं, साढ़े तीन आपको याद होगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद मार्च की जीडीपी भी हमारी गिरती हुई आई।
हाँ, तो उधर कोरोना लग गया।
मार्च 24 के बाद से लॉकडाउन लगा, उससे पहले की बात मैं कर रहा हूँ, मैं जनवरी फरवरी में कोरोना नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
जब लॉकडाउन लगकर आपको याद हो तो मेरी मुझे याद आ रहा है कि शायद पाँच साढ़े पाँच सौ या पाँच साढ़े पाँच सौ केस थे इस देश में, और राष्ट्रीय हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि वह लॉकडाउन लगा देंगे तो कोरोना ही रुक जाएगा, काम खत्म होगा।
हम्म, बहुत कम थे। हाँ। हम्म। हम्म।
और हमें लगता है कि उनका ये फैसला जो है बड़ा घातक हुआ, जिसका असर आज हम देख रहे हैं, क्योंकि प्रीमेच्योर लॉकडाउन था वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
लॉकडाउन का मतलब होता है कि आप समय खरीद रहे हैं तैयारियों के लिए, समय खरीद रहे हैं कोरोना के इंतजाम का, और आपने ताली और थाली बजवाकर लॉकडाउन लगाया।
हाँ, हाँ।
प्री एक्सरसाइज जो हमें करनी चाहिए, तैयारी करनी चाहिए, तो उसमें हम पिछड़ गए। और आज आपके सामने आंकड़े हैं कि इस देश में 18 लाख लोग से ज़्यादा लोग कोरोना संक्रमित हैं।
हम्म, हम्म।
हम इस पर नहीं जा सकते ये कह के अब छुट्टी नहीं पा सकते कि साहब हमारे मृत्यु दर कम है, हमारे यहाँ रिकवरी रेट ज़्यादा है, इनसे हमसे अच्छे रिकवरी रेट।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और फिर हमारा मिलान अमेरिका से नहीं है, हमारा मिलान यूरोप से नहीं है, हमारा मिलान चाइना से होना है।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
हम चाइना से टकराते हैं, हमारा मिलान पाकिस्तान से होना चाहिए, एशिया में हमारा मिलान नेपाल से होना चाहिए, हमारा मिलान लंका में होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। एशियन कंट्री है तो इधर ही होना चाहिए, नेपाल में तो है ही नहीं है।
लेकिन हम आंकड़ों के हिसाब से बात करते हैं अमेरिका की।
हम्म।
देखिए, ये जो सरकार चल रही है ये हर फ्रंट पर फेल्योर है, लेकिन इसने एक ऐसी चीज़ पकड़ ली है, छद्म राष्ट्रवाद।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
और अफसोस के साथ कह रहा हूं मैं, छद्म राष्ट्रवाद।
अंध राष्ट्रभक्ति, हम्म। कि काम पड़े तो राष्ट्रवाद, नहीं तो हम्म।
और अफसोस के साथ, अफसोस के साथ मैं कह रहा हूं कि एक ऐसी सरकार इस वक्त देश के अंदर है जो देश को, देश के हर उस मजबूत चीज़ को बेचने पर तैयार तुली।
हम्म। हम्म।
और उसके पीछे माननीय मनोज जी, मैं आपसे कह रहा हूँ कि उसके पीछे बहुत बड़ा षड्यंत्र है हमारे एससी, ओबीसी और पिछड़े समाज के लोगों के लिए कि जहाँ से सरकारी नौकरियाँ आती थी, जिन विभागों से सरकारी नौकरियाँ आती थी, उन विभागों को एक एक करके ये सरकार निजीकरण कर रही है।
हम्म। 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 निजीकरण कर रही। नहीं नेताजी, इस पर मेरा कई नेताओं से सवाल हुए। अखिलेश यादव जी का या समाजवादी पार्टी के किसी नेता का ये वक्तव्य नहीं आता है कि हमारी सरकार बनेगी तो हम निजीकरण समाप्त कर देंगे।
आप समझिए, देखिए हमारी सरकार बनने जा रही प्रदेश
हम्म, अरे देश में भी तो आपकी भागीदारी हो सकती है।
में, मेरी, मेरी बात, मैं पहले पहले पूरी बात सुन लें।
हाँ।
हमारी सरकार जो अभी बनने जा रही है प्रदेश में, प्रदेश में प्रदेश की संस्थाओं के निजीकरण जो है हम नहीं होने देंगे, या निजीकरण के अलावा एक और इन्होंने जो है दीमक लगा दिया है आउटसोर्सिंग।
हम्म। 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 हम्म।
बजाय हमारे नौजवानों को, बेरोजगारों को जो नौकरी के लिए भटक रहे हैं जगह जगह, जिनका ये उपयोग भी कर रहे हैं छद्म राष्ट्रवाद में, जिनको अपना वोटर बना रहे हैं, उन लोगों को बजाय नौकरी देने के ये चुनी, ये चुनी हुई प्राइवेट संस्थाओं को
हम्म। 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 कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। हम्म।
आउटसोर्स कर रहे हैं,
हम्म। कि उसी में काम करें और
उसी से काम चले। और आउटसोर्स करके, आउटसोर्सिंग वाली जो कंपनीज हैं, जो संस्थाएं हैं, वो बहुत बड़ा पैसा सरकार से कमा रही हैं।
हम्म हम्म
और शायद नौकरी दे दी जाए तो हमारे हजारों हजार नौजवान उस नौकरी में आ जाएंगे और वो उनका घर परिवार चल निकलेगा, उनकी नस्लें बदलेंगी। तो जो जिस दिन हमारी सरकार देश में आई तो जितने भी इनके गलत फैसले होंगे वो कहीं ना कहीं बदले जाएंगे।
हम्म। हम्म।
आप भी जानते हैं कि राष्ट्र हित में काम करने वाली जो पूर्ववर्ती सरकारें रही हैं, जिन्होंने आज ये संस्थाएं बनाकर दी हैं इस देश में, इसमें कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी जब से अस्तित्व में आई लगातार भागीदार रही है।
हम्म।
इसमें कोई शक शुबा नहीं।
बिल्कुल।
कांग्रेस को समर्थन हमने किया।
हम्म।
कांग्रेस का योगदान इस देश में आज की तारीख कहती सत्तर, सरकारें कहती सत्तर साल में क्या हुआ, आपके सामने सब कुछ है।
हम्म। हम्म।
आज हम बेच रहे हैं उन्हीं संस्थाओं को और हम बता रहे हैं कि क्या हुआ था।
हम्म। कुछ नहीं हुआ। हम्म।
तो साथ साथ ये
अच्छा नेताजी एक बात बताइए, 2022 में चुनाव होने हैं उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में कहा जाता है कि मुख्य विपक्षी पार्टी तो समाजवादी पार्टी रहेगी। आखिर 2022 में समाजवादी पार्टी किन मुद्दों पर जनता के बीच जाएगी?
देखिए ऐसा है कि जब 2012-17 चुनाव हुआ, चुनाव सरकार थी, उसके बाद हमने विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ा।
हम्म। जी। हम्म।
धर्म और राजनीति हम अलग रख के चलते हैं, लेकिन अफसोस के साथ कह रहा हूं कि समाजवादी पार्टी को जो मौजूदा केंद्र सरकार है और जो मौजूदा, मौजूदा प्रदेश सरकार है, वो जगह जगह ये दिखाने का प्रयास करती है कि ये पार्टी मात्र दो जातों की पार्टी है, यादव और मुसलमानों की।
हम्म। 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 हाँ हाँ, वो ऐसा जो है।
और आपको वास्तविक, वास्तविक स्थिति यह है कि माननीय हमारे नेता अखिलेश मुलायम सिंह यादव जी ने अपने जीवन भर सामाजिक न्याय का संघर्ष किया और उन्होंने ओबीसी, माइनॉरिटी, पिछड़े, दबे कुचले लोगों को इकट्ठा होकर ये राजनीति की और प्रदेश में तीन चार बार, चार बार मुख्यमंत्री बने इस प्रदेश में, राइट।
हम्म। हम्म।
तो अभी तो हम जो छद्म, अभी तो हम जो ये छद्म राष्ट्रवाद की सरकार से संघर्ष कर रहे हैं, आने वाले दिनों में यही नौजवान जो आज भक्त बने टहल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
मैं आपको बोल रहा हूँ, हमारा देश बड़ा, यहाँ के रहने वाले लोग बड़े अजीब हैं।
हम्म।
जब इनको ये लगेगा कि ठग रही है सरकार, जब इनको ये लगने लगा है कि ठग रही है सरकार, इनको ये लग रहा है कि ठग रही है सरकार और हमको आपको एक धोखे में रख के लूट रही है, इस देश को बेच रही है, तो यही लोग जो आज छद्म राष्ट्र राष्ट्रवाद में फंसे हैं, यही लोग जो है इनको उखाड़ फेंकेंगे और ये इतनी दूर जाके गिरेंगे कि ज़माने ज़माने लौटेंगे नहीं।
हम्म। आसिफ जाफ़री जी से बातचीत जारी रहेगी। वक्त है एक बहुत छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। जाफरी साहब, जब चुनाव आता है तो ये जो आदर्शवादी मुद्दे होते हैं, किताबी मुद्दे होते हैं, वो गायब हो जाते हैं, अन्य मुद्दे हावी हो जाते हैं, जिसमें अभी आपने इशारा भी किया, जात के नाम पर, धर्म के नाम पर, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं।
जी।
इसके पीछे क्या वजह मानते हैं आप?
देखिए, जहाँ तक मनोज जी आप भी जानते हैं और हम बिल्कुल स्पष्टवाद, स्पष्टवादी हैं, धर्म के मुद्दे या आदर्श मुद्दों को हटाने में सिर्फ और सिर्फ इस देश में एक पार्टी काम करती है जो इस वक्त सत्ता में है, क्योंकि उसको पता है कि वास्तविक में उसने कोई ज़मीन पर, वास्तव में कोई ज़मीन पर काम नहीं किया, उसको विकास के नाम पर कोई वोट मिलने नहीं जा रहा।
हम्म। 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 नहीं यार। हम्म।
हर चुनाव में आप देखेंगे विकास के मुद्दे से शुरू होते हैं और धर्म और राजनीति तो भगवान श्री राम के नाम पर जो है वो अंत में आ जाते हैं।
हम्म।
ये उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं, कोई चारा नहीं है, क्योंकि चाहे वो केंद्र की सरकार छः साल की हो और चाहे इस प्रदेश की सरकार चार साल की हो, इनके पास कोई ऐसा काम नहीं है जो ये बता सकें, मजबूती से कह सकें कि ये मैंने किया।
हम्म। जनता के बीच में ले जा सके।
ये सिर्फ एक काम करते हैं। बहुजन समाज पार्टी की सरकार में बने सावित्रीबाई फुले विद्यालयों को पंडित दीनदयाल उपाध्याय विद्यालय कर दिया, सड़कें जो अखिलेश यादव जी ने बनाई उनका नाम बदल दिया।
हम्म। हम्म।
इनके पास नाम बदलने के अलावा कोई काम नहीं है। जिलों के नाम बदल दिए, मुगल सराय का नाम बदल दिया, फैज़ाबाद का नाम बदल दिया, प्रयागराज का, इलाहाबाद का नाम बदल दिया।
हम्म। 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 प्रयागराज, इलाहाबाद। हम्म।
ठीक है, नाम बदलने के अलावा कोई काम नहीं। इनको नाम बदलने के बदलते समय ये भी नहीं इनको समझ में आता कि नाम बदलकर हम यहाँ के छात्रों का, क्योंकि दुनिया में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ऑक्सफोर्ड ऑफ एशिया कहलाती है, उसके पढ़े हुए बच्चों को जब दुनिया में प्रयागराज विश्वविद्यालय बताएंगे तो उनके ऊपर क्या पब्लिक का इंप्रेशन जाएगा, वहाँ के बाहर के लोगों का, वो कहीं ना कहीं वेट कम होगा।
हम्म। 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 पूर्व का स्फोट बोला जाता है। हम्म। हाँ, वो थोड़ा सा कम होगा।
जैसे किंग जॉर्ज का नाम बदला गया, उसको बड़ा विरोध हुआ था, क्योंकि किंग जॉर्ज यूनिवर्सिटी के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के नाम से लोग जाने जाते थे।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
आज भी मजबूरी है किंग जॉर्ज कैरी करना पड़ा, केजीएमसी बोला जाता है।
केजीएमसी बोला जाता है। हम्म हम्म
तो आपने प्रयागराज करके कितना नुकसान इस प्रदेश का किया, इस जिले का किया, इस जिले के छात्रों का किया, ये आप नहीं जानते, क्योंकि आप न साधु हैं, ना आप संत हैं, ना आप महात्मा हैं और ना आप विद्वान हैं।
हम्म।
ये किस्मत है आपकी कि भगवा धारण करके उत्तर प्रदेश के आप मुख्यमंत्री हैं।
हम्म। अच्छा नेताजी, एक चीज़ बताइए, आप तो विधायक रहे हैं, एक विधायक की विधायक से ज़्यादा क्या ज़िम्मेदारी होती है? यहाँ तो विधायक लोग बस खाली जो है झगड़ा निपटवाने में, नाली नाला साफ़ करवाने में, नल लगवाने में, यही सब में ज़्यादा काम कर रहे हैं।
देखिए ऐसा है, सबसे बड़ी बात यह है जब आप किसी विधानसभा के विधायक हो गए तो उस विधानसभा के साढ़े तीन लाख, चार लाख लोग क्या प्रतिनिधित्व हो गए, प्रतिनिधि हो गए।
हम्म हम्म
सबसे पहले तो आपको ये देखना चाहिए कि उस विधानसभा के तीन लाख, चार लाख लोगों के ऊपर जो कष्ट हैं, जो परेशानियाँ हैं, जो मुसीबतें हैं, या उनके लिए रोज़गार के अवसर, इसके लिए संघर्ष आपको करना चाहिए। लेकिन ये बदकिस्मती है समाज के लोगों की, और बदकिस्मती और मजबूरियाँ हैं विधायकों की कि वो नाले और हैंडपम्प में सीमित हो जाते हैं।
हम्म
कारण ये है कि हम विधायक विधायक बन के ज़रूर जाते हैं, लेकिन जब सरकारें काम करना शुरू करती हैं तो वो अपने सिद्धांतों पर काम करती हैं।
हम्म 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 हम्म
अपने सत्ता पक्ष के विधायक की भी उतनी नहीं सुनी जाती क्योंकि उनके सिद्धांत अलग होते हैं, थ्योरी अलग होती है। तो शायद जैसे चायल में हमको चाहिए मेरे हिसाब से, वहाँ पर कोई ना कोई रोज़गार अवसर देने वाली कंपनी, फैक्ट्री आना चाहिए, सरकारी, कोई मेडिकल कॉलेज आना चाहिए, कोई विश्वविद्यालय आना चाहिए आना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल कोई रोज़गार का अवसर नहीं है, कौशाम्बी में नहीं है, आना चाहिए, लेकिन नहीं आ रहा, क्योंकि कौशाम्बी उनके लिए पहली बार ऐसा है कि भाजपा वहाँ जीत रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
कौशाम्बी उनके लिए जो है वो अनफर्टाइल लैंड है, तो बीजेपी सरकार वहाँ क्या काम करेगी, क्यों करेगी?
हम्म हम्म। वो जान रही है कि अगला अगली बार हो सकता है ना मिले।
वो तो झटके में आ गई, नहीं, हो नहीं सकता, नहीं कंफर्म है नहीं मिले, वो झटके में आई हुई है ना, लहर में आई हुई है, भ्रम में आई है, उसको पता है मुझे नहीं मिलने जा रहा।
हम्म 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 हम्म। नहीं, जैसे विधायकों की मैं सर बात करूँ तो शिक्षा का स्तर इतना बढ़ता जा रहा है, फिर भी विधायक लोग विधायी कामों में कम रुचि लेते हैं। वो एक विधायक बनने के बाद सोचते हैं कि जितना मेरा खर्च हुआ है उससे ज़्यादा मैं कमाऊं ताकि अगला चुनाव लड़ूं, और विधायी काम जो है वो कुछ विधायक और अधिकारी लोग ही करते हैं।
देखिए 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 ऐसा, देखिए ऐसा जो विधायी कार्य है बेसिकली जो आपने बात कही, हो सकता है जो आपकी बात है ये सच हो, लेकिन जो मैं महसूस करता हूँ कि उमूमन हल्का से हल्का छोटा छोटा विधायक, कम बोलने वाला भी कुछ ना कुछ विधायी विधायी कार्य में सहयोग जरूर करता है, योगदान जरूर करता है।
ऐसा। हम्म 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 हम्म। ट्रांसफ़र पोर्टिंग का लेटर लेकर टहलता रहता।
देखिए कुछ ना कुछ विधायी कार्य में पैसा कमाने की जुगत या लालच उनको होती होगी, जो ये मान के चलते हैं कि या तो हम दोबारा विधायक नहीं बनेंगे और या अगर बनेंगे, टिकट मिलेगा तो मैं पैसा खर्च करके ही जीतेगा, जीतूंगा, क्योंकि मैंने कोई काम क्षेत्र में नहीं किया, तो वो जुगत में लग जाते हैं पैसा कमाने, अगला चुनाव लड़ सकें या न न लड़ें, टिकट ना मिले तो माल रहे।
हम्म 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 हम्म। नहीं किया है। हम्म। कि ताकि अगला चुनाव लड़े। हम्म।
और ये कहीं ना कहीं जो मैं पहले के विधायकों में महसूस कर रहा हूँ और अब में, कि पैसे खर्च होने चुनाव में ज़्यादा होने लगे,
हाँ, पैसे की ज़्यादा मांग हो गई, डिमांड हो गई।
मांग हो गई। कार्यकर्ता भी हमारा चाहता है कि हम चलने के लिए तेल चाहिए।
हम्म
पहले यही कार्यकर्ता खुद संघर्ष करता था, अपने घर से लगा के, अपना गल्ला गेहूं लगा के बेच कर, क्योंकि कार्यकर्ताओं ने देख लिया कि विधायक बनने के बाद उनकी अहमियत खत्म हो जाती है, उनकी कीमत खत्म हो जाती है, तो वो भी सोचते हैं कि भाई मैं अपना घर का क्यों लगाऊं, राइट।
हम्म, अपने घर से लगा। हम्म। खत्म हो जाती है तो फिर वो क्यों जो है करे। हाँ। हम्म हम्म
पहले सम्मान की जंग होती थी और आज इसकी जंग हो रही है पैसे की।
हम्म
इसलिए विधायक ऐसा करते हैं। कुछ करते होंगे, मुझे जानकारी नहीं है।
हम्म।
मैं अपने बारे में।
चलिए सर, हम थोड़ा सा स्थानीय चुनाव और स्थानीय स्तर पर बात करते हैं। आसिफ जाफरी ने चायल को 2017 में जिस तरीके से छोड़ा था, क्या 2020 आते आते इस समय तक वो कुछ आगे बढ़ा कि वही है?
देखिए, ऐसा है कि अगर मैं जो बोलूँगा, आपको तो लगेगा विपक्ष के नेता हैं, ऐसे ही बोलेंगे।
हम्म। ज़ाहिर सी बात है विपक्ष के हैं, बोलना चाहिए आपको।
हैं, लेकिन सच ये है कि चायल नहीं, कौशाम्बी जिला वैसे ही है जैसे सत्रह में था।
हम्म। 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 वहाँ से उप मुख्यमंत्री भी हैं।
मैं उप मुख्यमंत्री जो हैं, आपको पता है, कुर्सी की लड़ाई वहाँ चल रही कभी मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे थे, योगी जी मुख्यमंत्री बन गए, कुर्सी धुलवा कर बैठे, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
रहा सवाल वो उस ज़िले में उप मुख्यमंत्री होने के बाद, इतने मज़बूत और कद्दावर कद्दावर नेता होने के बाद कोई भी विकास नाम की चीज़ नहीं आई।
हम्म। हम्म।
प्रस्तावित सब कुछ है, क्योंकि भाजपा की सरकार प्रस्ताव के अलावा कोई और काम नहीं करती, चाहे वो केंद्र की हो और चाहे वो प्रदेश की हो।
हम्म। हम्म।
तो प्रस्तावित है, राम वन गमन मार्ग बनेगा, प्रस्तावित है, ठीक बात है।
हम्म। हम्म।
चार साल हो गए, अभी कोई शुरुआत नहीं हुई। सिंगवेपुरम से आएगा, प्रस्तावित है, ठीक है।
हम्म।
वो प्रस्ताव ही रहता है इनका, रियलिटी नहीं है।
प्रस्ताव है सब, लेकिन अभी कुछ उस पर नहीं, सड़क पे नहीं है।
रहा सवाल गड्ढे, आप चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही चाहे वो कौशाम्बी शुरू होगा, आपको गड्ढे मिलना शुरू हो जाएँगे।
हम्म।
गड्ढे हमारे यहाँ की पहचान हो रही है, रोड पे गड्ढे।
हम्म। यानी कौशाम्बी गड्ढों में है।
एक रोड बनी, एक रोड बनी जो पूरा मुफ्ती से मनोरी जोड़ती है।
हम्म।
वो रोड इसलिए बन गई कि वो सत्रह सोलह का प्रस्ताव था। हम लोग जब विधायक थे उससे पहले का प्रस्ताव था और वो पीएमजीएसवाई का प्रस्ताव था, उसमें वो बन गई तो उसका खूब ढिंडोरा पीटा गया कि माननीय विधायक जी ने जो है ये रोड बनवा दी, राइट।
अच्छा। अच्छा, प्रधानमंत्री द्वारा। हम्म हम्म। हम्म।
ओवरब्रिज पिछले सरकार में पास हुआ, बन गया, ढिंडोरा पीटा गया, ओवरब्रिज बनवा दिया।
हम्म हम्म।
भरवारी जहाँ के स्वयं रहने वाले हैं वहाँ ओवरब्रिज की बहुत बड़ी समस्या है, राइट।
हम्म। हम्म।
अक्सर गेट जाम रहता है, अक्सर जाम लग जाता है, उस पर माननीय विधायक जी ओवरब्रिज बनवा नहीं पाए, जबकि केंद्र उनकी सरकार है।
हाँ, वो बिल्कुल जाम रहता है। नहीं पा रही,
क्योंकि वो सच्चाई है, सच्चाई से परे ये है कि उनके हाथ में है ही नहीं कुछ। वो तो पिछले प्रस्ताव थे, हो गए, बन गई मनोरी, श्रेय ले रहे हैं।
उसका श्रेय ले रहे हैं।
सिराथू में ओवरब्रिज बनना है, वहाँ के विधायक कुछ नहीं कर पा रहे।
अच्छा चलिए सर, आप आपने तो चायल के बारे में तमाम चीज़ें बताई। मैं ये जानना चाहता हूँ कि चायल और फूलपुर को भी समेट लेता हूँ एक नेता के रूप में। चायल और फूलपुर से, फूलपुर में अभी आप क्या समस्या देखते हैं वो दूर होनी चाहिए जिससे विधायकों का चार चुनाव सार्थक।
देखिए देखिए मैंने आपसे कहा, देश देखिए मैंने कहा चायल के मुकाबले फूलपुर ज़्यादा विकसित विधानसभा है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
वहाँ इफ्को ने इफ्को के कारण अच्छा विकास हुआ।
हम्म हम्म हम्म
और वहाँ की क्या नाम है लोगों में एक विकास की रुझान भी है मिलता है।
हम्म।
क्योंकि एक बड़ा प्लांट लगा हुआ है वहाँ पे।
हम्म
छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ भी बहुत सी हैं वहाँ पे।
हम्म।
लेकिन कौशाम्बी का जो चायल है ये बिल्कुल पूर्णतः अविकसित है।
हम्म।
यहाँ कुछ नहीं है।
नहीं कौशाम्बी में तो सर पर्यटन का बढ़िया हो सकता है महात्मा बुद्ध जी का रहा है वो कड़ा जो है धाम है।
मैं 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 बता वो मंज वो मंज वो मंझनपुर विश्वविद्यालय में था।
हम्म।
बहन मायावती जी ने ये झलवा वाली रोड को कौशमपाली तक बनवाने के लिए टेंडर किया था।
हम्म।
माननीय जी सरोज जी ने पास कराया था।
हम्म।
लेकिन सरकार बदलने के बाद टेंडर हुआ नहीं, क्रियान्वयन नहीं हुआ और आज तक वो रोड सिंगल है।
हम्म।
अब प्रस्ताव हुआ है कि फोर लेन बनेगी, क्योंकि प्रस्ताव बनाने एक्सपर्ट एक्सपर्ट हैं ये।
हम्म।
फोर लेन बनेगी, कब बनेगी ये किसी को पता।
हम्म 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 हम्म
अगर वो फोर लेन बन जाती आज से सात साल पहले, आठ साल पहले, नौ साल पहले, तो हंड्रेड परसेंट विकास शुरू हो जाता।
हम्म।
पर्यटन के कारण ही कौशाम्बी विकास आता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
जी। चलिए सर 2022 2022 विधानसभा में आपको क्या लगता है उत्तर प्रदेश का रंग रूप कैसा रहेगा विधानसभा का?
देखिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ बड़ी मजबूती से कह रहा हूँ और प्रदेश में घूमता हूँ, प्रदेश के लोगों से कांटेक्ट में हूँ और मैं आपको जो जानकारी दे रहा हूँ कि 2022 में साढ़े तीन सौ से ऊपर सीट हम जीतने जा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसमें कोई डाउट नहीं है।
पिछले टॉक शो में संदीप पटेल ने भी हमसे कहा तीन सौ इक्यावन सीट।
मैं आपको इस इसलिए बोल रहा हूँ, मैं संदीप पटेल जी के अपने अलग आंकड़े होंगे, लेकिन मैं इसलिए जिम्मेदारी से बोल रहा हूँ कि इस वक्त प्रदेश चिल्ला रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
पूरे प्रदेश में सिर्फ इस वक्त कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी, पुलिस वालों का खुला तांडव चल रहा।
हम्म। हम्म।
अभी आपने देखा होगा। मैं कहता हूँ विकास दुबे जी बहुत बड़े क्रिमिनल थे। सच तो ये है कि रिकॉर्ड के हिसाब से इतने बड़े क्रिमिनल वो नहीं थे।
हम्म।
उनका नाम आज तक हमने नहीं सुना था, मेरे बगल के जिले के थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जिस तरह से उनका इनकाउंटर किया गया, उनके साथियों को मारा गया और उनके घर पे जो है उन्होंने ये कहा गया कि उन्होंने,
नहीं तो उसने तो खुद कुछ दिन पहले मारा था ना तो वो तो दूसरी अभी आठ पुलिस वालों को तो उसने ही हत्या किया था पहले।
वही मैं आपको जवाब दे रहा हूँ, आठ पुलिस वालों की हत्या उन्होंने की, ये पुलिस वर्जन है।
हम्म।
हम न्याय की बात करते हैं, इसकी जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी बनाई है, ये रिपोर्ट देगी कि सच क्या था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर सब कुछ सच है तो प्रदेश सरकार क्यों सुप्रीम कोर्ट जाकर कहती है कि फलाने जज को हटा दीजिए, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया?
हम्म। हम्म।
आपने पढ़ा होगा ये बात।
नहीं जज को कि या एसआईटी के मेंबर को?
एसआईटी के मेंबर जिनको सुप्रीम कोर्ट ने नियुक्त किया दो लोगों को, उनको प्रदेश सरकार सुप्रीम कोर्ट में जाके कह रही है कि इन दोनों को हटा दीजिए,
हम्म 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 हम्म। हम्म।
किसी और को रख दीजिए, तो सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया।
हम्म। हम्म।
अगर सब कुछ पारदर्शी है, सब कुछ साफ है, सब कुछ क्लियर है कि आठ सिपाहियों को मारने वाला वही है, तो इसकी सुप्रीम कोर्ट द्वारा बनाई और नियुक्त एसआईटी सदस्यों द्वारा जांच हो जानी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
विकास दुबे जी का मैं बचाव नहीं कर रहा, उन्होंने गुनाह किया था, लेकिन सजा उनको इनकाउंटर नहीं है, कोर्ट है, न्यायालय है, उससे उनको फांसी होनी चाहिए थी।
और सजा मिलने के कोर्ट है न्यायालय है कानून है हाँ।
फांसी होकर पूरे देश में मैसेज जाना चाहिए कि साहब पुलिस पर जाति करने वाले को फांसी ही होनी है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा नेताजी एक चीज़ बताइए 2022 में आप उत्तर प्रदेश में सपा का कोई अलायंस देख रहे हैं क्या?
देखिए, ऐसा है कि समाजवादी पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हम लाइक माइंडेड हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहली बात तो साढ़े तीन सौ सीट हमारी आने जा रही है, इसमें कोई डाउट नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अखिलेश यादव जी बहुत बड़े दिल वाले हैं, ये सच है।
हम्म।
जिस तरह उन्होंने सम्मान हम सबको दिया, हम बहुजन समाज पार्टी से गए थे, तो हम साढ़े तीन सौ सीट पाने के बाद भी समान विचारधारा की पार्टियों को हम अपने में जगह दे सकते हैं, अखिलेश यादव जी दे सकते हैं।
हम्म। हम्म। अरे मतलब किसी का और खाता नहीं खुलेगा।
खुलेगा क्यों नहीं? 403 सीटें हैं,
हम्म।
403 सीटें हैं।
हम्म।
बहुजन समाज पार्टी, मैं आपको बोल रहा हूं,
हम्म।
सबसे कम होगी किसी राष्ट्रीय दल में उत्तर प्रदेश में।
हम्म। अच्छा सर, बहुजन समाज पार्टी सबसे कम होगी, आप अंडर टेन या ओवर टेन?
अब 19 है अभी,
हम्म।
जो आंकड़े हैं आप देख रहे हैं, 19 है, आधी होगी।
हम्म। आधी होगी।
देखिए, मैं नहीं बोल रहा, ये जनता बोल रही है प्रदेश की, इनसे अच्छे अखिलेश, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे अखिलेश, ये बोल रही, और हर जात हर समाज का आदमी बोल रहा।
हम्म। हम्म। यानी अंडर टेन। हम्म। हम्म। अच्छा नेताजी एक चीज़ बताइए, एक सवाल मेरा थोड़ा सा हटके है, वो पहले होना चाहिए था लेकिन अब है। क्या कोरोना संकट से देश इतनी जल्दी उबर पाएगा? आपको क्या लगता
देखिए, ऐसा है कि कोरोना तो बाद में आया साहब, जो केंद्र सरकार की नीतियां उससे देश ऑलरेडी पीछे जा चुका था, अर्थव्यवस्था की गाड़ी रुक चुकी थी।
है? हम्म। हम्म।
आपके पास आंकड़े हैं दिसंबर के, आपके पास आंकड़े हैं मार्च के, मेरा मत मानिए, आप उसको देखिए।
हम्म।
कोरोना ने करेला और नीम चढ़ा वाला कहावत पूरी कर दी।
हम्म।
कोरोना काल में जो सरकार के फैसले हैं लॉकडाउन लेने के, जहाँ तक मैं समझता हूँ एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट कि वो लॉकडाउन अब होना था, क्योंकि पूरे देश में, पूरे दुनिया में जो मार्च, अप्रैल, मई और जून का महीना होता है, ये अर्थव्यवस्था में तेजी लाने का महीना होता है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। अब केस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। हम्म, क्लोजिंग के बाद का
और जून लास्ट से जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन महीना बरसात के कारण हर धंधे डाउन जाते हैं।
डाउन रहते हैं।
उस समय कोरोना की गिनती बहुत कम थी, प्रिवेंटिव एक्शन शुरू हो जाने चाहिए थे, आइसोलेशन शुरू हो जाना चाहिए था, जांच करके निकालना शुरू होना था।
हम्म।
लेकिन लॉकडाउन अगर होना था तो जून में होना था, जून अंत में।
हाँ, लेकिन पहले करके थोड़ा सा
पहले करके इन्होंने अर्थव्यवस्था की जो ओरिजिनल साइकिल साढ़े तीन परसेंट वाली थी उसको भी इन्होंने तोड़ दिया।
तो कब तक रिकवरी होने के आप?
रिकवरी होने में कम से कम मुझे लगता है, क्या नाम है मनोज जी, अगर सारी नीतियां सही रही।
हम्म।
लेकिन अब आप देखिए, इन्होंने पैकेज दिया, ये पैकेज था, क्या था ये पैकेज था?
हाँ, बीस लाख करोड़ रुपए दिए, लोगों को दान दिया टाइप, लोगों को रोजगार के लिए जो है उन्होंने लोन दिए।
किस टाइप दान, दान किसे दिया? उन, मैं आपसे कह रहा हूं दान, दान नहीं दिया, लोन दिया।
हम्म, लोन दिए।
Loan is not package.
Hmm.
पूरी दुनिया के इतिहास में पैकेज का मतलब होता है कि जिसकी नौकरी चलेगी उसके खाते में पैसा जाना, वो पैसा वापस नहीं करना।
हम्म। हम्म।
सरकारों की ज़िम्मेदारी है अपने नागरिकों को पालने की। बारह करोड़ लोगों की नौकरियाँ चली गई लॉकडाउन में, बारह करोड़ की चली गई, आने वाले दिनों में दो ढाई करोड़ और जाने वाली, राइट।
हम्म।
जिस तरह होटल वगैरह बंद है, आपकी नौकरी और जाएँगी। चौदह करोड़ लोग बेरोजगार हो गए इस देश में, उनके खाते में सीधे मदद जानी चाहिए थी। वो हो गया पैकेज जो सरकार के कोटे से जानी चाहिए।
हम्म।
आपने क्या कहा, रेहड़ी मजदूर थे, पाँच हज़ार कर्जा ले लो, एमएसएमई वाले हो पाँच करोड़ तक ले लो, बड़े उद्योग वाले हो बीस करोड़ ले लो।
हम्म।
कर्जा तुम्हारा, तुम कहो या न कहो, बैंक का जहाँ स्टेक लग गया, बैंक का जहाँ पैसा फंस गया, अपने पैसे को बचाने के लिए उस उद्योगपति को बैंक किसी भी हद पर जाकर पैसा देती है कि अपने धंधे को बचाओ, राइट।
हम्म। बिल्कुल।
उसमें सरकार का कोई योगदान नहीं, और पहले से भी योजनाएँ हैं, तो उसमें सरकार का कोई योगदान नहीं।
वो तो पहले से भी जो है ये उम्मीद था हाँ। हम्म।
हाँ, एक काम जो हुआ जिसको हम मानते हैं कि जो आरबीआई ने अभी बीच में अपने जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाए, आज भी घटाया होगा, अभी बारह बजे आ रहा होगा, घटाए, इससे जरूर बैंक की लिक्विडिटी बढ़ी।
हम्म। हाँ अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है।
लेकिन मनोज जी, जब तक अर्थव्यवस्था के चक्के चक्के नहीं चलेंगे, जब तक वो बारह करोड़ लोग दोबारा अपनी नौकरियों में ना आ जाएँ, जब तक आप मान लेना कि अर्थव्यवस्था हमारी रास्ते पे आने वाली नहीं है।
नहीं।
दूसरी बात, राष्ट्रीय हित के मुद्दों की बात कभी आप करते हो? मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने ऑल पार्टी मीटिंग में कहा कि चाइना हमारे यहाँ एक फुट अंदर नहीं आया।
हम्म।
आप सबको पता है, आप पत्रकार हैं, चाइना हमारे यहाँ बारह किलोमीटर अंदर आया था, दस किलोमीटर अंदर आया था और एक किलोमीटर दो किलोमीटर पीछे चला गया।
हम्म। हाँ है तो और अभी
हमने कह दिया कोई बात अब नहीं।
हम्म।
तो राष्ट्रीय पार्टी, राष्ट्र हित की पार्टी हो, सबसे बड़े राष्ट्र के नेता हो, देश को सबसे ज़्यादा चाहने वाले आप ही हो, उसके बाद भी देश की जनता गुमराह कर रहे हो। सच्चाई लेके आओ कि चाइना आया है, देश का हर नागरिक तुम्हारे साथ है, चलो लड़ने को तैयारी करो।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
रफाल आया, इससे मतलब इसके पहले भारत में कभी कोई जहाज नहीं आया।
हम्म।
मिराज आ चुके, मिग आ चुके, ट्वेंटी नाइन आ चुके, मिग ट्वेंटी नाइन आ चुके, सुखोई आ चुके, सब आ चुके।
सुखोई विमान से हम्म।
थोड़ा बेटर ऑप्शन आया। तो आपने ऐसा ऐसा उसको आपने, और रहा सवाल ये कि सरकार के लोग, कभी हमारे प्रधानमंत्री जी का भाषण है, मैं आपको सुनाऊँगा कि इस देश में जो अंधविश्वास है उसको हटाना पड़ेगा, तब देश का विकास होगा।
अब भविष्य में और बेटर। हम्म।
बड़ा अच्छा लगा मैं भाषण, प्रधानमंत्री बोल रहे।
हम्म।
और आज मैं देख रहा हूँ कि रफाल लिया गया तो हमारे राजनाथ सिंह जाके नींबू पहले दबा रहे हैं, पहिए के नीचे से गाड़ी खरीदी गई, तो अंधविश्वास बढ़ा रहे हैं।
और खुद तो अंधविश्वास ना हटा के अंधविश्वास। हम्म।
तो अंधविश्वास से देश नहीं चले जा रहा। धर्म और राजनीति आपको अलग करनी होगी, आदमी को पहचान कर काम आपको नहीं करना होगा, देश के लिए काम करना होगा।
हम्म।
मनोज जी, जिसमें ये सरकार पिछड़ रही बुरी तरीके से, अर्थव्यवस्था को सही पटरी पे आने पे कम से कम दो साल लगे।
हम्म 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 हम्म।
अच्छा नेताजी, हमारे दो सवाल अंतिम हैं, उसमें से पहला सवाल छोटा सा है। क्या इंद्रजीत सरोज लोकसभा चुनाव लड़ने के बाद दोबारा अब मंझनपुर से विधानसभा चुनाव 2022 में लड़ेंगे?
देखिए ऐसा है मनोज जी, एक बहुत बड़ा सवाल आपने कर दिया, छोटा नहीं है।
हम्म हम्म
ये फैसला हमें नहीं करना, माननीय इंद्रजीत सरोज जी को नहीं करना।
हम्म हम्म
हम लोग तो पार्टी के सिपाही हैं, पद में कद में हम कुछ भी हो गए हों, बना दिए जाए, लेकिन हम सब अखिलेश यादव जी के सिपाही हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर अखिलेश यादव जी निर्देश देंगे सरोज जी तुम मंझनपुर से लड़ोगे तो लड़ेंगे, बारह से लड़ोगे तो लड़ेंगे, वहाँ से लड़ लो, क्या नाम है, कहीं से कोरांव से लड़ो लड़ लेंगे।
कोरांव हम्म हम्म
और मुझे लगता है कि अखिलेश यादव जी के फैसले के अलावा कोई फैसला तय नहीं कराने जा रहा है कि मुझे सरोज जी लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे।
हम्म हम्म। चलिए, मेरा अंतिम सवाल, आप चायल से विधायक रहे हैं, मान के चलते हैं कि चायल आपकी विधानसभा है, अगला चुनाव भी आप चायल से लड़ेंगे। चायल की जनता को आसिफ जाफरी क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं बस चाय की जनता से यही कहूँगा
हम्म
कि 2021-22 में चुनाव आ रहा है,
हम्म
आपके पास हमारे अलावा और भी ऑप्शन आ गए, और भी लोग आ गए जिनको आपने देख लिया।
हम्म हम्म
2022 में सही फैसला कीजिएगा, जो बेहतर लगे, जो आपको लगे, चायल के लोगों को लगे कि चायल का विकास कर सकता है, चायल के विकास के लिए संघर्ष कर सकता है, उसको 2022 में चायल से चुनकर भेजिएगा। सरकार देश प्रदेश में किसी की बने, अगर आपका चुना हुआ व्यक्ति मजबूत है, दब पानी वाला है और आपके हित की बात करेगा तो आपके लिए संघर्ष जरूर करेगा और कुछ ना कुछ बेहतर आपके लिए करेगा।
हम्म।
22 का चुनाव बहुत सोच समझ कर आप लोग वोट करिएगा और उसको अपने यहाँ से विधायक बनाकर भेजिएगा जिसको आप सब समझ रहे हैं कि आपकी हित की लड़ाई लड़ सकता है।
नेताजी, आप हमारे टॉक शो में भाग लिए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने हमको समय लिया।
Thank you sir, thank you. जैसा कि आपने देखा, हमारे साथ समाजवादी पार्टी नेता चायल से पूर्व विधायक आसिफ जाफरी जी थे। आसिफ जाफरी का कहना है, आज प्रदेश और केंद्र सरकार की गलत नीतियों की वजह से देश की अर्थव्यवस्था गर्त में जा रही है। देश में रोजगार परक कार्य नहीं हो रहे हैं और लॉकडाउन गलत समय पर लगाने की वजह से जनता बहुत परेशान है। कोरोना से सरकार उबरने में नाकामयाब रही है। इसके साथ कौशाम्बी को लेकर के आसिफ जाफरी का कहना था कि वहाँ पर भी रोजगार परक कोई कार्य नहीं हो रहे हैं। वर्तमान जो सरकार है वो कोई भी ऐसा काम नहीं कर रही है जिससे जो है कौशाम्बी की जनता को समस्याओं से निजात मिले। आगे भी हम आपको ऐसे ही तमाम जनप्रतिनिधियों से मुलाकात करवाते रहेंगे। देखते रहिए मनोज तिवारी टॉक शो। दीजिए मनोज तिवारी की इजाज़त। धन्यवाद।